भारत में plot loan बहुत ही पॉपुलर होते जा रहा है और ये भी इकोनॉमिस्टों के द्वारा अंदाजा लगाया जा रहा है कि आने वाले समय में होम लोन से ज्यादा लोग plot loan लेंगे। plot loan लेने के मेनली चार उद्देश्य है पूरे भारत में। सबसे पहला उद्देश्य जो है, लोग रीसेलिंग पर्पस के लिए लेते हैं। अभी ले लिया, धीरे धीरे किस्त से पे करते रहेंगे और जब जब दाम बढ़ेगा उसका बेच देंगे। दूसरा पर्पस पे जो लोग plot loan ले रहे हैं उनका कहना है कि वो लोग होल्डिंग पर्पस के लिए ले रहे हैं, क्योंकि जनसंख्या जो है बहुत ही तेजी से बढ़ते जा रही है और बढ़ते हुए जनसंख्या में जमीन का दाम भी बढ़ते जा रहा है, क्योंकि जमीन तो फिक्स है, वो बढ़ने वाला चीज नहीं है। तीसरा जो कारण है वो है गिफ्टिंग पर्पस के लिए, चाहे वो अपने बेटे को चाहे अपनी बेटी को। और चौथा जो कारण है उसको मनी को डबल करने के लिए या फिर मनी सिक्योरिटी के लिए। ये चार, चार कारण ऐसे बन रहे हैं plot loan के कि आज के समय में होम लोन को भी पीछे छोड़ता हुआ नजर आ रहा है। आपको बता दें कि पहले plot loan जो है सिर्फ सरकारी बैंक दिया करते थे, लेकिन धीरे धीरे जो है सभी प्राइवेट बैंकों ने plot loan को अडेप्ट कर लिया और आज के समय में लगभग लगभग सभी बैंकों में आपको plot loan मिल जाएगा। आज हम लोग समझने वाले हैं HDFC Se Plot Loan Kaise लेना है, क्योंकि HDFC private sector का सबसे बड़ा बैंक है और सबसे महत्वपूर्ण बैंक है। तो समझते हैं कि HDFC Se Plot Loan लेने के क्या-क्या फायदे हैं, क्या-क्या पेपर्स देना पड़ेगा, कैसे ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, कैसे ऑफलाइन अप्लाई कर सकते हैं और कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं। हर चीज को समझते हैं और देखते हैं कि कैसे लेना है HDFC Se plot. प्राइवेट बैंक तो बहुत सारे हैं, लेकिन मैं आपको यहाँ HDFC के बारे में ही इसलिए बता रहा हूं क्योंकि HDFC में कुछ फायदे दिखे मुझे। सबसे पहला फायदा जो मुझे दिखा कि आप इसमें जो है लैंड खरीदोगे तो इस पे आपको कोई प्रेशर नहीं होता कि आप घर ही बना लो। कई बैंक जो है plot loan इस शर्त के साथ देते हैं plot loan कि आप अभी लो और दो साल के अंदर आपको इस पे घर बनाना होगा। तो HDFC में रीसेलिंग के लिए भी आपको plot loan मिल जाता है और अगर आप होल्डिंग करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आपको plot loan मिल जाता है। दूसरा चीज क्या है, इसमें अगर कोई जानकार है, अगर आपको डिजिटल नॉलेज है तो आप हंड्रेड परसेंट लोन का एप्लीकेशन जो है ऑनलाइन कर सकते हैं और कई शहरों में तो वो घर पर आते हैं उनके एजेंट और वो जो है आपका सारा फॉर्म वगैरह पेपर वगैरह वेरीफाई करते हैं। तीसरा चीज जो लगा कि पेपर का क्वांटिटी, क्योंकि पेपर जमा करना ही लोन में सबसे हैवी चीज हो जाता है और अगर HDFC से ले रहे हो तो पेपर जो है बहुत कम लिए जाते हैं। दूसरे बैंकों में मैंने देखा है, कई सरकारी बैंकों में भी ये कमी है कि वो इतने सारे पेपर मांग देते हैं कि लोग पेपर जमा करने में ही परेशान हो जाते हैं। चौथा कारण जो लगा हमको कि ऑनलाइन जो है आप अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि ऑनलाइन जो एप्लीकेशन का प्रोसेस है वो बहुत सारे बैंकों में नहीं है। उसके बाद जो मुझे अच्छा दिखा कि रीपेमेंट का ऑप्शन, जो किस्त वाला ऑप्शन होता है ना, वो आप अपने हिसाब से किस्त बनवा सकते हैं। दो महीने का भी किस्त बनवा सकते हैं, तीन महीने का भी किस्त बना सकते हैं। वो पूरी तरह से आपके ऊपर डिपेंड करता है, आपका कम्युनिकेशन के ऊपर डिपेंड करता है। ये सारे फायदे दिखे मुझे HDFC के। HDFC के plot loan में आपको ये समझना पड़ेगा कि इसमें उम्र की जो सीमा दी गई है वो इक्कीस साल से पैंसठ साल तक की दी गई है। कई बैंकों में आपको ये सीमा साठ साल तक की दिखेगी, लेकिन इसमें पांच साल का आपको छूट मिल जाता है। दूसरा चीज जो आपको समझना पड़ेगा कि इसमें आप जॉब कर रहे हो या फिर बिजनेस कर रहे हो, दोनों को आसानी से plot loan मिल जाता है। बस आपका महीने का जो इनकम होना चाहिए वो फिक्स होना चाहिए। HDFC bank को ऐसा नहीं लगना चाहिए कि आप रेगुलर इनकम नहीं कमा रहे हो, आप किस्त समय पे नहीं भर पाओगे।
उसके बाद दूसरा चीज आपको ये समझना पड़ेगा इंटरेस्ट रेट वगैरह। यहाँ मेरे बगल में आप देख सकते हो सब कुछ लिखा हुआ भी है, आप इसको सेव करके रख लो या फिर स्क्रीनशॉट या फिर कहीं शेयर करके रख लो इस वीडियो को। इंटरेस्ट रेट जो है 8.55% से ऊपर है इसका, 8.55% से 10% तक के इंटरेस्ट रेट के बीच में मिलता है आपको। इंटरेस्ट रेट बहुत हद तक डिपेंड करता है कि आप किस स्टेट में रह रहे हो, कहाँ से ले रहे हो, आपका सिबिल स्कोर क्या है, आपका पिछला लोन का रिपुटेशन क्या था, आपके ऊपर किसी तरह का केस तो नहीं चल रहा है, बहुत कुछ के ऊपर डिपेंड करता है। अगर आप स्टेट कमेंट करोगे तो मैं बहुत हद तक बता पाऊंगा कि आपके यहाँ plot loan का क्या इंटरेस्ट रेट चल रहा होगा। आपको बता दें कि इसमें जो टेन्योर दिया जाता है वो 15 साल तक का दिया जाता है और अगर आप लोन जो है 30 लाख तक का ले रहे हो तो उस कंडीशन में प्रॉपर्टी के वैल्यू का मतलब सब पेपरिंग वगैरह करवा के जो पूरा वैल्यू बनता है उसका 80% आपको एचडीएफसी से लोन मिल जाएगा। ये 80-85 जो है आपके कम्युनिकेशन स्किल पे बात करने पे हो जाता है मैनेज। दूसरा, अगर आप 30 लाख से 75 लाख के बीच का लोन ले रहे हो तो भी उस कंडीशन में आपका प्रॉपर्टी का टोटल वैल्यू का 80% आपको लोन मिल जाता है, 10-20% आपको अपने पॉकेट से लगाना होता है। अगर आप 75% से 75 लाख से ऊपर का लोन ले रहे हो तो उस कंडीशन में टोटल प्रॉपर्टी का वैल्यू का 75% जो है आपको लोन मिल जाता है एचडीएफसी से। दूसरा बात इंपॉर्टेंट जो आपको समझना है वो है प्रोसेसिंग फीस का खेल। प्रोसेसिंग फीस जो है सभी बैंकों का देखना चाहिए लोन लेते समय, क्योंकि क्या होता है कि कई fraud non banking financial company ऐसे हैं, मैं फ्रॉड इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि मैंने बहुत लोगों को इसमें भुगतते देखा है। वो क्या करते हैं कि इंटरेस्ट रेट आपको दो परसेंट पॉइंट टू परसेंट कम शो कर देंगे और आपको लगेगा कि कम इंटरेस्ट रेट पे आपको मिल गया लोन, और जैसे ही आप जाओ देखोगे बाद में तो पता चलेगा कि वो तो प्रोसेसिंग फीस के नाम पे ही आपको लूट रहे हैं। लेकिन एचडीएफसी में जो भी चीज़ है बहुत ही क्लियर है, इसीलिए मुझे अच्छा लगता है। एचडीएफसी का प्रोसेसिंग फीस जो सैलरीड पर्सन के लिए है वो 0.50% या फिर 3000 रुपए, जीरो पूरा लोन अमाउंट का 0.50% या 3000 रुपए, जो ज्यादा होगा वो ले लेगा। उसके बाद प्रोसेसिंग फीस जो है, जो लोग काम करते हैं, जो लोग अपना बिजनेस करते हैं, उनके लिए भी 0.50% या 3000 रुपए ये है। नॉन प्रोफेशनल लोग जो है, जो सेल्फ एम्प्लॉय है, जिनका दुकान उकान है, उनके लिए भी 1.50% है या फिर 4500 रुपये। जॉब करने वाले लोग और बिजनेस करने वाले लोगों के लिए पेपर्स जो होते हैं थोड़े अलग अलग होते हैं, लेकिन पहचान का पेपर जो होता है, जैसे पैन कार्ड हो गया, ड्राइविंग लाइसेंस हो गया, पासपोर्ट हो गया, आइडेंटिटी कार्ड हो गया, आधार कार्ड हो गया, ये सब कॉमन है जॉब करने वालों के लिए भी और बिजनेस करने वालों के लिए भी। अब आते हैं आय के प्रमाण पत्र पे। आय के प्रमाण पत्र में जो लोग जॉब कर रहे हैं उनको छह महीने का स्टेटमेंट मांगा जा सकता है, उनको सैलरी स्लिप मांगा जा सकता है और उनको अपना आईटी रिटर्न, अगर उन्होंने आईटी रिटर्न भरा है पिछले समय तो उस आईटी रिटर्न का कॉपी फॉर्म ए का कॉपी मांगा जा सकता है। जो लोग बिजनेस करते हैं उनको कम से कम दिखाना होता है कि उनका बिजनेस जो है एक से डेढ़ साल पुराना है या फिर तीन साल पुराना है। उस कंडीशन में आपको पिछले एक साल का इनकम दिखाना पड़ता है और आपको बैंक अकाउंट का स्टेटमेंट भी दिखाना पड़ता है। और कई कंडीशन में वो लोग जॉब वालों का अगर फिक्स नहीं होता है तो उस कंडीशन में जॉब जो करते हैं उनका भी अकाउंट का स्टेटमेंट मांगते हैं। उसके बाद जो है अगर कोई बिजनेस कर रहा है और टैक्स भर रहा है तो उनके लिए और ईजी हो जाता है, क्योंकि टैक्स पेयर्स को लोन आसानी से मिल जाता है। अगर आप कोई बिजनेस कर रहे हैं तो पिछले छह महीने से एक साल का बैंक स्टेटमेंट रेडी रखिएगा, और अगर आप जॉब कर रहे हैं तो अपना सैलरी स्लिप रेडी रखिएगा और बैंक अकाउंट का स्टेटमेंट रेडी रखिएगा। बिजनेस करने वालों को एक और चीज प्रूफ करना होता है, अपने बिजनेस का एड्रेस प्रूफ करना होता है। आपने जो जीएसटी नंबर वगैरह ले रखा होगा उन सबको भी आपको जमा करना होगा और पिछले एक साल में अपना प्रॉफिट लॉस भी दिखाना होगा। अगर आप लॉस में होगे तो आप किस्त नहीं भर पाओगे और बैंक आपसे लोन देने से कतरेगी। जो लोग ऑफलाइन अप्लाई करना चाहते हैं वो सारे पेपर जो मैंने बताए वीडियो को पीछे करके देख लीजिएगा, वो सारे पेपर्स को रेडी करें, रेडी करके बैंक ले जाए, वो आपको फॉर्म देंगे, वहां फॉर्म भरिए और मैनेजर से फेस टू फेस कॉन्टैक्ट करके सारा चीज फाइनल कीजिए। interest rate वगैरह पे बात कीजिए, अपना सिविल स्कोर वगैरह दिखा के कोशिश कीजिए कि आधा एक परसेंट interest rate कोई दूसरे स्कीम में अगर आपको कम मिल रहा है तो वो लीजिए। मैं तो हमेशा ऑफलाइन लोन के मामले में प्रीफर करता हूं क्योंकि आसानी से कम्युनिकेट कर पाते हैं मैनेजर से, लेकिन कई लोग जो है इसको ऑनलाइन करना पसंद करते हैं। तो जो लोग ऑनलाइन करना पसंद करते हैं उनको मैं वेबसाइट बता दूं, यहाँ ऊपर आप लिखा हुआ देख सकते हैं W W W H D F C dot com slash housing loan slash plot loan. इस वेबसाइट पे अगर आप जाते हो तो ये राइट साइड में जहाँ पे लोन टेन्योर वगैरह लिखा हुआ है, यहाँ पे मैं आपको दिखा भी देता हूँ। इसमें जो है इस पे क्लिक करना है आपको। यहाँ पे क्लिक करते ही आपको ये वेबसाइट खुलेगा। इस वेबसाइट में जो है जैसे ही जाओगे आप, यहाँ आपको दिख रहा होगा अप्लाई ऑनलाइन। अप्लाई ऑनलाइन पे जैसे ही क्लिक करोगे तो आपको इस तरह का यहाँ पे एक वेबसाइट दिखाई देता है। यहाँ पे आपसे आपका नाम पूछा जाता है, आपका सिटी पूछा जाता है, आपका मोबाइल नंबर वगैरह पूछा जाता है और सब कुछ डाल के सारे डिटेल को फिलअप करके आप इसको सबमिट कर देते हो। तो दूसरे दिन या फिर 24 घंटा के अंदर ही वो आपसे कॉन्टैक्ट करते हैं, वो आपके घर पे आके सारा काम करवा देते हैं या फिर वो आपको बुला लेते हैं। और कई कंडीशन में वो ऑनलाइन ही आपको बताते जाते हैं कि कैसे कैसे फॉर्म फिल करना है, कैसे डॉक्यूमेंट अपलोड करना है और वो आपका लोन अप्रूव कर देते हैं। मैक्सिमम चांस तो ये होता है कि उनके एजेंट आपके घर पहुंचते हैं और वो लोग सारा डील करवा देते हैं। इस लिंक को मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, अगर आपको होगे तो कमेंट कर देना, मैं आपको कमेंट में भी दे दूंगा। आपको बता दें कि अभी जो है सरकार भी एक इस तरह की plot loan की सुविधा लाने वाली है जिसमें कुछ सब्सिडी भी मिलेगा, जिसको प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत अंतर्गत लिया जाएगा। पिछली बार जो सीएलएसए योजना आया था उसमें एक करोड़ से ज्यादा लोगों ने लोन लिया, 30 लाख 40 लाख तक का लोन लिया और अच्छा खासा सब्सिडी का फायदा उठाया। लेकिन बहुत सारे लोग इसलिए अप्लाई नहीं कर पाए क्योंकि जब तक उनको पता चला तब तक वो लोन वाला ऑफर चला गया था। तो सरकार की जितनी भी लोन की योजनाएं आती है सभी मैं आपको इसी चैनल पे अपलोड करता, करता रहूंगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, हमारे साथ बने रहिएगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। यहाँ तक वीडियो देखा है तो इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। plot loan से जुड़ी हुई जो भी क्वेश्चन हो आपके मन में, जो भी सवाल हो कमेंट कर दीजिएगा।